गुड मॉर्निंग शैल जी। देखिए, जहाँ तक कि Hero MotoCorp का सवाल है, कॉन्फ्रेंस कॉल बचा हुआ है तो बहुत ब्रोकरेज रिपोर्ट है नहीं। जेफरीज की जो रिपोर्ट है, यहाँ इन्होंने जो होल्ड रेटिंग है वो बरकरार रखी है, टारगेट है पच्चीस सौ साठ रुपए। तो यहाँ से इनको लगता है कि स्टॉक में लगभग दस परसेंट की डाउनसाइड है। जहाँ तक कि वैल्यूएशन का सवाल है, जेफरीज को महँगा लगता है और नतीजे भी कुछ खास नहीं है। हालाँकि जेफरीज का मानना यह है कि जो ग्रॉस प्रॉफिट है, यानी जो मुनाफा ग्रॉस बेसिस पे कंपनी कमाती है, वो लगभग नौ परसेंट ज्यादा है पिछले साल के मुकाबले, और दस परसेंट जो डिक्लाइन हमने देखा है वॉल्यूम के, उसके बावजूद ग्रॉस प्रॉफिट और ग्रॉस मार्जिन कंपनी ने मेंटेन रखा है, तो ये एक पॉजिटिव है। हालाँकि मैनेजमेंट की कमेंट्री रूरल मार्केट्स पे और डिमांड पे काफी इंपॉर्टेंट रहेगी, जिसके बाद ये रेटिंग में या टारगेट में बदलाव करेंगे। आ, बिल्कुल काटे गए हैं वीरेंद्र। और जहाँ तक कि ब्रोकरेज का सवाल है, रिजल्ट्स को लेके काफी डिसअपॉइंटेड है। अगर हम स्पेसिफिकली ब्रोकरेजेस की बात करें, जो आज सुबह हमको इंफॉर्मेशन मिली है, वहाँ मॉर्गन स्टैनली टारगेट इन्होंने रखा है डेढ़ सौ रुपए का। मॉर्गन स्टैनली का मानना यह है कि जो ग्रोथ है वो काफी कम है और शेयर आपको रेंज बाउंड होता हुआ दिखाई दे सकता है आगे चलते हुए। क्रेडिट सुइस ने टारगेट लगभग पैंसठ रुपए से काट दिया, इनका एक सौ पचासी रुपए का पहले टारगेट था, वन एटी फाइव का, जो अब एक सौ बीस रुपए कर दिया है, वन ट्वेंटी रुपीज। और ये जो क्वार्टर आया है, जो वीक है, उसको लेके काफी डिसअपॉइंटेड है क्रेडिट सुइस। इनको लगता है कि जो नतीजे आए हैं उसके कारण वैल्यूएशन के मल्टीपल्स को काट देना चाहिए और इसीलिए इन्होंने एक स्टीप टारगेट प्राइस कट यहाँ किया हुआ है। Bank of America Merrill Lynch ने भी टारगेट काट के एक सौ पंद्रह रुपए कर दिया है और जो कॉस्ट है कंपनी की वो जो एक्सपेक्टेड थे कि नॉर्मलाइज होंगे वो भी काफी बढ़े हुए हैं, तो कॉस्ट फ्रंट पे भी कंपनी ने डिसअपॉइंट किया है, मार्जिन नहीं वो बचा पाए हैं अपने, और इसीलिए इनको लगता है कि कहीं ना कहीं यहाँ आपको चैलेंजेस दिखेंगे। हालाँकि उनको लगता है कि रेवेन्यू ग्रोथ में कोई कमी आनी नहीं चाहिए आगे चलते हुए।
इसका चार्ट आपके सामने स्क्रीन पर है।
तो शैल जी, जहाँ तक कि महिंद्रा एंड महिंद्रा का सवाल है, नतीजे काफी हेल्दी थे। अगर आप ऑटोमोटिव सेगमेंट पे मैनेजमेंट की सुने तो उनको लगता है कि यहाँ से जो प्राइस हाइक्स लिए हैं उनसे लगभग तीन परसेंट का मार्जिन बढ़ सकता है और डिमांड काफी हेल्दी रहेगी। ट्रैक्टर सेगमेंट पे हालाँकि उनको लगता है कि डिमांड थोड़ी फीकी रह सकती है। जहाँ तक कि सीएलएसए का सवाल है, इन्होंने महिंद्रा एंड महिंद्रा पे टारगेट रखा है बारह सौ तीन और जो इनको नई एक्सयूवी सेवन डबल ओ की बुकिंग्स मिली हैं वो काफी जबरदस्त हैं, जिसके कारण मार्जिन में भी काफी अच्छा इंप्रूवमेंट देखने को मिल सकता है।
जहाँ तक कि मॉर्गन स्टैनली का सवाल है, उनका लक्ष्य है ग्यारह सौ सत्रह रुपए और जो ऑटोमोटिव बिजनेस है उनमें उनको लगता है कि एफ वाई ट्वेंटी थ्री यानी अगले वित्त वर्ष में काफी जबरदस्त तरीके से परफॉर्मेंस आती हुई दिखाई देगी। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और नए लॉन्चेस पे भी आपको काफी अच्छा कामकाज होता हुआ दिखाई दे सकता है ऑटोमोटिव सेगमेंट में। वैल्यूएशन को भी महिंद्रा महिंद्रा के मॉर्गन स्टैनली को अच्छे लगते हैं। बोफा का लक्ष्य नौ सौ बीस रुपए है और जहाँ तक कि रिस्क रिवॉर्ड का सवाल है, बोफा को लगता है कि ये काफी बैलेंस्ड है और जो ट्रैक्टर सेगमेंट है वहाँ आपको थोड़ी बहुत दिक्कतें आ सकती है क्योंकि ग्रामीण इलाकों में आपको डिमांड थोड़ी बहुत वीक होती हुई दिखाई दे रही है।